1984 के पीड़तों के जख्मों पर नमक लगाने का मिर्च लगाने का काम कर रहा है 1984 के कातलों को बड़े इनाम देने का उनको बड़े तोफे देने का काम कर रहा है गांदी परिवार ने एक बर फिर से अपनी सिख्खों के प्रती गिन को सिख्खों के प्रती नफरत को सिख्खों के साथ अपनी दुश्मनी को एक बर फिर से जीवित करने का काम किया है गांदी परिवार कमलनाथ जो की 1984 के सिख कतलियाम के दोशी है जिनके उपर इसी स्थान जहां पे हम आज प्रेस कॉंट्रेंस कर रहे हैं साहिब शिरी गुरुतेग भादर साहिब जी के पुवित्तर शहीदी स्थान के उपर दो सिखों के कतलियाम करने का दोश है ये मैं नहीं कह रहा ये उस वक्त जब ये कतलियाम हुआ उसके बाद बहुत ही सीनियर जर्नलिस्ट जो मिस्टर सूरी थे उन्हों ने भी संजे सूरी ने भी अपने ब्यानों में ये बताया कि कमलनाथ क्राउड के साथ दंगाईयों के साथ कतलियाम करने वाले लोगों के साथ तीन मूर्ती भवन से होते हुए रकाब कहीं तक पहुँचे कमलनाथ बकाईदा अपनी सरकारी गाड़ी में जिसके उपर लाल बत्ती भी लगी थी सफेद कुड़ते पिजामे में और घाड़ी के उपर सरकारी जंडी भी लगी थी उसके अंदर वो वहाँ पर आते हैं 1985 के अंदर जब कमिशन सेट अप हुआ जे रंगानाथन मिश्रा कमिशन और उसके बाद नानावती कमिशन जो शिरिय अटल ब्यारी वाजपाईजी ने इस वर्गिय अटल ब्यारी वाजपाईजी ने स्तापित किया इन दोनों कमिशन के आगे कमल ना अपने इस बात को अड्मिट किया कि वो यहाँ पर मवजूद थे उनकी लोकेशन जो थी बड़ी स्ट्रजिक लोकेशन थी क्योंकि वहीं कतल्याम हो रहा है और वहीं पर वो मवजूद हैं यहाँ तक उस वक्त के जो कमिशनर पुलीस थे उनके आगे जाकर भी सूरी साहब ने यह बताया कि इन्होंने कतल्याम में इनका पूरा योगदान रहा हमने भी दो हजार सोला में दिल्ली सिक गुर्दुरा मेंजमेंट कमेटी ने एक अगस दो जार सोला को इन दो कतलों को लेकर जो भारत सरकार ने साइटी कॉंसिचूट की थी हमने उनको लिखा था आप इस केस को दबारा से खोलिए जो एविडेंस पड़ा हुआ है जस्टिस जे डी जैन और शिरी डी के अगरवाल कमेटी की फाइलों में उन फाइलों को खंगा लिए उसके अ कदमा दर्ज करके अरेस्ट किया जा सकता है और उसकी ट्राइल कराई जा सकती है दो बेग्राओं के खून के लिए आज कॉंग्रेस की ये मान सकता कि वो सिख्खों के साथ अपनी दुश्मिनी को बुराना नहीं चाती इसके चलते आज एक टीवी चैनल के उपर कॉंग्रेस के एक मले सीनियर मले मिस्टर वेर का ने दो बड़ी टिपनिया की एक ये कहा ये रोते हैं इनको रोने दो ये रोते हैं इनको रोने दो और दूसरा कहा अगर कमलनात मुक्हमंत्री बन रहा है तो इनके पेट में क्यों दर्द हो रही है हमारे पेट में दर्द नहीं हो रही हमारे सीने में दर्द हो रही हमारे पेट में दर्द नहीं हो रही हमारे आंके नम हैं हमारे अंदर गुसा है रोश है गांदी परिवार के खिलाफ रोश है क्यों गांदी परिवार ने एक लकीर खीच दी हर जगा हम सिख्खों के उपर कत लिया हम करने वाले लोगों को बचाने का काम करेंगे, सिख्खों के उपर हमला करने वाले लोगों को हमेशा से बचाएंगे, और हमारी एक दुश्मनी हैं के साथ, इसका हमेशा हम सिख्खों को एसास कराएंगे, जब राहुल गांदी ये कहते हैं, मेरी दादी मरी, मुझे गारज तक मेरी दाधी की यादे नहीं भूली, मेरे अंदर गुसा था मेरी दाधी के मरने का, राहूल गांधी जी जिनोंने तुम्हारी दाधी को मारा उनको इस देश की सरकार ने फांसी पर लड़काया, पिर हमारे गुस्से का क्या होगा आथ अजार बेगना लोगों को तुमने मरवाया और एक को भी सजा नहीं हुई एक को भी फांसी नहीं हुई और एक को फांसी होने लगी तो सारी कांगरेस दिल मिला ओब थी आज कमल नात को मद्या परदेश का मुख्यमंत्री के रूप में जो बनाने की चर्चा हो रही है ये चर्चा कोई छोटी नहीं है गांदी परवार ये संदेश देना चाहते हैं उन कातलों को जिनोंने दिल्ली में, बुखारों में, कानपुर में, बिदर में, बिहार में मद्या परदेश में, यूपी के अन्य डिस्टकों में, हर्याना की बहुत तर्दना कतलियाम आपने सुना परिवार का परिवार गौं के गौं को खत्म कर दिया गया इन सब कतलियाम करने वालों को गांदी परवार ये संदेश दे रहा है डटे रहो, परवा मत करो, सजन कुमार, जगदीश टाइटलर, कमलनार, हम तुमारे साथ है जब जब गांदी परवार सत्ता में आता है, तब तक 1984 के कात्रों को बचाता है और यही काम अब आके राहूल गांदी ने किया, जो उसके पिता स्वर्गिया राजीव गांदी ने किया बोट करप पर खड़े होके कहता है, जब बड़ा पेड गिरता है, तो धर्ती हिलती है यही नहीं रुका, तब का परदान मंत्री देखिए, देश को संदेश क्या दे रहा है जुडीशरी को, पुलीस को, सीबियाई को, मारने वाले लोगों को और पीड़तों को क्या संदेश दे रहा है देश का मुख्य परदान मंत्री क्या बोल रहा है, कि देश के अंदर छोटे मोटे दंगे हुए चोटे मोटे दंगे आठ जार लोगों का मरना चोटे मोटे दंगे हुए और उन दंगों के अंदर कुछ लोग मारे भी गए आठ जार लोग कुछ लोग इसलिए मारे गए क्योंकि स्वर्गिया इंद्रा गंदी जी के मरने के बाद लोगों में गुसा था हमारे में भी गुसा है मेरे भाई जो रजीव गंदी ने काम किया बचाने का फिर सोनिया गंदी का एक दौर आता है वही सोनिया गंदी करती है उसका दौर खत्म होता है तो आज रहुल गंदी का दौर आता है जो उसकी दादी ने किया जो उसके परदादा जवाहलाल नहरू ने किया सिक्खों के साथ कत्रियाम दुश्मनी डालने का काम जो उसकी दादी इंद्रा गंदी ने किया सिक्खों के साथ कत्रियाम का दुश्मनी डालने का काम जो उसके पिता ने किया सिख्खों के साथ दुश्मनी डालने का काम जो उसकी माता ने किया सिख्खों के साथ दुश्मनी डालने का काम वही आज राहूल गांदी कर रहे हैं सिख्खों के साथ फिर से दुश्मनी डालने का काम बचाया जा रहा है संदेश दिया जा रहा है सर्जिन कुमार जैसे लोगों को टाइटर जैसे लोगों को डबते रहो तुम्हें हम कुछ नहीं होने देंगे यह मुख्य मंत्री नहीं बनाया जा रहा कमलनाथ को यह CBI को जुडीश्री को उन लोगों को संदेश दिया जा रहा कि कॉंग्रेस और गंधी परिवार कमलनाथ के साथ खड़ा है हम गंधी परिवार को एक बात याद करना चाहते हैं हम अमन पसंद लोग हैं हम शांती पसंद लोग हैं लेकिन अगर हमारे से किसी ने दुश्मनी डाली हम उस दुश्मनी को निभाना भी जानते हैं और जब जवाब दिया है हमने उस दुश्मनी का और जवाब भी ऐसा दिया है जो इतिहास की किताबों के अंदर पढ़ाया जाता है हमारा जवाब हम दबने वाली कौम नहीं हमारे अंदर वो जजबा है तुम हजारों लोग कठे होके किसी बेगुना को मार सकते हो कई बार हजार यखे ओकर एक शेर को भी मार सकते हैं प्र lan can लेकिन क्या जंगल के अंदर तो उस शेर का जबा जजब उसकतम हो जाता है यह उस शेर कि देख खतम हो जाती है इन लोगों के इस तरह से जुन्ड बना कर हमारे पर्डेया म और वार करने से ना हम कभी डरें हैं ना हम कभी डरेंगे सज्जन कुमार जगदीज टाइटलर जैसे लोग सिख कौम के दुश्मन है गांदी परिवार सिख कौम की दुश्मन है हमने अपनी दुश्मनी को पहले भी निभाया है और हम अपनी दुश्मनी को आने वाले वक्त में भी निभाएंगे ना हम कभी डरे हैं ना कभी डरेंगे टाइटलर और सज्जन कुमार को फांसी के फंदे पर पचा कर छोडेंगे कमनात को उसके कतलियाम की उसके दोश की सजा दिलवा कर छोडेंगे लाख कोशिश कर ले गांदी परिवार लाख कोशिश कर ले सारी कॉंग्रेस तुम जोडीचरी को कब्बू कर लो तुम सीब्याई को कब्बू कर लो पर तुम इनको बचा नहीं पाओगे और जिस दिन सज्जन कुमार और जगदीश टाइटलर जैसे लोग कमलना जैसे लोग सजाए मौत के हकदार लोगों को हमें इंसाफ मिलेगा और उनको सजा मिलेगी तब मैं आग गांदी परवार को ये याद करना चाहता हूँ वो दिन होगा जब तुमारे खिलाफ विसी तरह फाइलें खुलेंगी 1984 के कतलियाम का जो राज साजिश रची गई थी वो गांदी परवार के घर पर रची गई थी जब राजीव गांदी ने कतलियाम कराने की बात की थी तो अपने घर पर बैठ कर बात की थी और उसके अंदर कौन-कौन लोग शामिल थे, गांधी फेमिली के प्रिवार के लोग सोनिया गांधी और कौन लोग शामिल थे, इन सब के भी बेपरदा होंगे, ये भी बचनी पाएंगे, राहूल गांधी, सिख कौम का जज़वा, सिख कौम के नसों में दोड़ता हुआ ख ना कभी डरें हैं ना डरेंगे हम आज इसको यागार करना चाहते हैं अगर तुमने ये घातक फैसला लिया अगर तुमने ये मन बना लिया कि सिक्खों के इस अकरोश को तुम सहिने को त्यार हो अगर तुमने ये फैसला कर लिया कि 1984 के कातल को तुम मुख्यमंत्री बना के का देश जना चाहते हो तो पिर हमारा भी ये फैसला है पूरे देश में और दुनिया में तुम्हारे इसासी इंसे इंट खड़का देंगे और ऐसा जनक रोश पैदा करेंगे जिसके लिए जिन्दगी भर तुम्हें पश्टाना पड़ेगा अपने इस फैसले कि इस भूल के ल चरनों से ये वादा है प्रण हैं हमारा अपने गुरू के चरनों से और प्रण हैं हमारा उन 8000 बेगनव लोगों के आत्माँ से हम बद्ला लेना जानते हैं सजाओं पे तुम्हें पचाकर चोड़ेंगे कतल्याम करने वालों को फांसी लगवा कर चोड़ेंगे मत हमें मज कशाइब करो कि हम शांची पुसंद लोग अपने गुष्य को जहार करने के लिए मजबूर हो से अब कुछ होने वाला नहीं है वह वक्त खत्म हो गया जब धरने प्रदर्शन किया जाते थे अब धरने करेंगे जो भाशा कॉंग्रस को समझ में आती है कौन सी बाशा कॉंग्रस को समझ में आती है और आगे भी यह बाशा को समझ में आती है अगर उनको यही बाशा समझ में आती है अगर उनके बंद कान बंद आखें खोलने के लिए अगर भगत सिंग को जाके कदम उठाना पड यह विशे आने वाले दिनों में सामने आएंगे हमने कॉंग्रिस को अज अगा किया है गंदी परवार को अगा किया है और सिक वही है गुरू की सची दिखाई हुए रस्ते पे चलने वाला वही है जो अगा करके कहें मत करना मत करना मत करना और फिर भी कोई करें तो फिर गु कबंदा गवात घुट ताथ मिख्तियार सिंग साड़े कोल गवा है कमल नात था असी साइटी नो ओर्डी लिख चुके हैं दिली से गोरदरा मेंजमेंट कमेटी से केस्ट गेश्च दूप परस्यू कर दी पहियाँ साइटि मुकदमा धर्ज करे मुक्तियार सिंग साड़ा ग कुल्दीब सिंग पोगल इंदनों सब गवामादा भी पता है और इंदनों इस केज दे बारेच भी जान करिया इस सारी लाई अलएड़ी लड़ चुके हैं इंदनों सारी इस्दिवादे जान काई के दिली कमेटी दे ओंपनि रहे ने मयनेजर रहे ने बेल कॉल्य करेंगी सियुक्तियार सिंह भी गवार संबने आईगा और मुक्तियार सिंह और असी उसनों बार बार फॉलो कर दे पायां असी उन्हान रिमाइंडर भी पेज जेने टाइमली बाई एक अगास 2016 नों असी उन्हान पेज जे आ से ओना दा रिमाइंडर भी आसे उन्हान बार बाई टाइमली पेज गे रहे हैं कि जैदा अटार सिंग एथा पर ला को हो उर्सवारत नी पर फ्रति को सभाई नी कोई दिल्ली दे अंदर अनेका गवाने पर गवा किसी दे गवाई देवे जोदो मुकदमाई दर्जनी पुलीस के ऐसी दर्जनी कर रही गवाई किते देवे सडकते खलो के गवाई देवे पार्लिमेंट खलोस दे भार खलो के गवाई देवे गुरु किते जाके गवाई देवे किन्नू गवाई देवे जदों तक कोई मुकदमा दर्ज नहीं हुंदा गुवादा कोई रोल ही नहींगा आसी मुकदमा दर्ज करोण वास्ते इस दी पैरवाई कर रहे क्योंकि सुप्रीम कोट गेंदर सरकार ने एक साइटी कॉंसिचूट कीती सी ओस साइटी ने प्राने केस भी खोले असी उन्दों वे भी रिक्वेस्ट कीती कि एस केस अंदर भी मुकदमा फ्रेश दर्ज करो क्योंकि सुप्रीम कोट जी रूलिंगा कि जेडा कॉगनिज जेपल अफेंस होया है उस दा मुकदमा लेट स्वेर कदी भी दर्ज किता जा सकता को बारिंग निया की कि तीस साल नहीं होना चाली साल जो दों वी पता लगे हो दों ही मुकदमा दर्ज हो सकता है लेकिन आजे ताक एससाइटी ने इस ते कोई मुकदमा दर्ज नहीं कीता है कि अज़े बाज़पाई दी सरकार्दे टैम देखते हैं कि मैं और मेरे साथी सव दार कली उसे पोगवर दिते या असी मेरा खाला कर्टो कर पांड बजारे कीते हैं इस गल्योंते होते हैं मुकदमा दर्जी किता जाए कि कमलनाब दों को आज़ता कंप कल प्रणा नहीं है बहुत प्राणा हैं क्यों को लागी तल्या आ रहा लेकि सरकार ने मिचाउड़ी कोश्ची कूरी किते हैं मैंने मनी हरानी दिगा दा कि ओजड़ी गालर जीवां देने कहीं सीनों थे कि जब बड़ा पेड़ गिरता है वो दे अंदर दा एक घुसा अंदर दी ये नफरती जड़ी आज तक चली आ रही है जो इनने साना में थोड़ पारदियां थे ग्रीश टर दीया उना एड़ा दौट एक हमें आया है एस सिर्दी सिख्वान ने के चैनल बहुत बड़ा जिराए कर दे पाया है असी 2005 दे मिचारा कीता आरपारदी रही लड़ी थे पारदी मिना तुई देखे आविया सारे ले और लगा तार इत्ते चार चलना रहा किसे ने वो दो दातियानिकिता इस करके सरकार जुन कहां कर साहिया तो मकंद में नहीं हांगे मकंद में जांदा नीदेट वासते को आपने जितके हैं अधिक्ता है ने खलाव साधी सारी पर जिंदर सर्साथ था नोदे थप्ड़ माराया के असे करके माराया कि गॉन्हीन जी जडिया उसे घडिया उपने अपने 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 अवरे आधे कर दे का गुर्णा किता है ज़ा गल्ती होई ज्यद्वों सांडे किसे बने से कना कूछ घडाया उदा हुंदा है तो जोहार्ण को आधा की मिलता है उनुच्छणासी पोल गई है जे आज उना सब्सक्राइब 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 बखोनों के और उना फिर्फ है तर्फ करने हमें अएलो करने फिरशी करांगे आज लो यह फार्ट कंफरण्स रखी गई है और उस अस्तान पे रखी गई है गुर्टेग बादर साब के अस्तान पर जहां पर उस मैं उसको दरिंदा ही कहूंगा कमलना जिसने यहां पर दो लोगों की हत्या की गुर्टवारा रकाब गंज को नुपसान पोचाने की कोशिश की और मैं यह मांता हूँ मेरे भाई ने अभी पुछा था कि आपने तीन साल या चार साल से क्यों नहीं बोले मैं इस बात कहना चाहता हूँ कि सबसे यादा यहां पे केंडल में कांग्रेस की सरकार रही है हमारी अवाज को जब जब हमने कमलनाथ की अवाज को उठाया या धर्नापरदर्शन उस टेम वोट कलब पर दिया कि कमलनाथ भी सबसे बड़ा गुनेगार है जिसमें जगदीश टैटलर सर्जन कुमार है कमलनाथ की जो बते हमने लिक के दी उस टेम हमें याद है कि जैब परकाश अगरवाल जो संसर सदस्या थे जब हम गोट कलब पर बैटे लगातार 14-15 दिन हमारी भूखरतार वहाँ पे चली और जैब पकाश अगरवाल आए महाँ पर कहने लगें आप अपनी भूखरताब तोड़ दीजिए ये सजन कुमार कमलनाथ भगत ये जो दूसरे लोग हैं इनके खलाफ केस रिजिस्टर किये जाएंगे मगर अफसोस की बात आज कांगरस ने हद कर दिया है आज हमारे जो जखम है वो उनको फिर रूरेता है उन पर नमक चंका है आज जो डंगा पीरित परवार है वो फिर सोचने पर मजबूर हो गया है क्या इस देश के हमभासी नहीं है कमलनाथ जैसे लोगों को आज गाहुल गांदी और सोनिया गांदी और उनके दूसरे लोग आज कमलनाथ को फिर एक बार चर्चा के विशे में ला दिया है कि उसको मुख्या मंत्री बनाया जा रहा है मद्यापरदेश है लानत है कांग्रेस को लानत है कांग्रेस को ऐसी कांग्रेस को जो सिक्खों के साथ खिनवार कर रही है लगातार एक बारी फिर जैसे जगदी टैटलर को लगातार मनिश्टर बनाया उसके बाद संसल संदस्या बनाया सर्जन कुमार को बनाया ये कमलनात का शोशा एक बार फिर छोड़के कांगरस दो है वो फिर गेरे में आ गई है मैं जो अभी स्थरसा जी ने और मेरे प्रेस के बायों ने बात की क्या एक बार फिर थफ़र मारा जाएगा हाँ मरा जाएगा आज 34 साल से देश की संसस के अंदर देश की संसस के बार हम ये कह रहे हैं हम भीख नहीं मांग रहे हम अपनी बेहनों के अपने भाईयों के अपने पिताओं के अपनी मताओं के उन कातलों के लिए इंसाब मांग रहे हैं जिन्होंने सामने देख के ये का करो गुरू को बिन सिंग को याद और ये कहा कि बेटी है सरदार की देश के गरदाद की और वहाँ ढोलत बजाकर ऐसे आज जो कमलनाज जैसे गुंडे और बदमाज कांगरस के गुंडे हैं ये तो इन गुंडों ने उस टाम लगातार अगन भेट किया आज हम कांगरस को चताम नहीं देना चाहते हैं ये थपड़ तो बहुत दूर की बात है अगर उन्होंने कमलनाज जैसे जलीर इंसान को कातल इंसान को जिसने गुंडे बहादर के अस्तान पर दो लोगों को कतल किया उसको अगर सियम बनाया तो इसके जो हैं वो इतने भ्यांकर निकलेंगे ये सरकार भी नहीं सोच सकेगी मैं एक वाली फिर कांगरस सरकार को बिंती करता हूँ कि आप कमलनाज को अगर बनाने का काम किया तो पूरा जल जला आ जाएगा पूरे देश में और उसको बचाने वाला कोई नहीं होगा कमलनाज कातिर है इसकी अगर आप ऑट लोक इंडिया न्यूस सबका मैगजिन देखें तो उसमें सुभाज कंटन और अडिशू कमिस्टर गौतन कॉल ने भी ये माना और इंडिपेंडेंट सोर्स में भी ये माना कि जहां पर उसकी लोकेशन थी और जो दो लोगों का कतलयाम हुआ हमें उससे भी ज्यादा इस बात का दुख है कि कमलनाज जैसे लोग उस दो आदमियों के कतलयाम में शामिल हो मीडिया के अंदर ये बात तब बेर चर्चा में आई और आज भी चर्चा में है कमिश्टर प्रीज भी इस बात को माने और मिटनेस भी इस बात को माने और गांदी प्रिवाद सब भी बचा रहा था कमलनाज को आज भी बचा रहा था और ये सबसे बड़ा दुखिस बात का है कि आपने कभी ये सोचा जिस गुर्दवारे पे आपने हमला किया जिस गुर्दवारे पे बाहत पानी प्याओ उपे खड़े लोगों को आपने मारा ये वो गुर्दवारा है जिसने मानता के लिए इस देश की रक्षा के लिए इस देश के लोगों के धर्म की रक्षा के लिए अपने आपको अपने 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 आपको इस मानता के लिए ऐसी बड़ी कुर्बानी भी और खुदी ही गुरूत एए बादर साहभ ने वो कुर्बानी नहीं दी उनके साथियों ने भाई मतिदा जी बाई सती दाजी बाई ब्याना जी जैसे लोग जोनों ने मानपता के लितनी बड़ी शाहधत दी और ये वो रिकाब के जो अस्तान है जाक शीर गुरुतेग बादर साहब जी के धड़ का अंगीता है यहां पे संसकार किया उनका और आपने मानता को शर्मसार कर दिया ऐसे जगा पर पुछ अस्तान पर आके उन लोगों का कतलियां किया और आज तक गांती परवर उनको बच रंगे हों और वो भी उस्तान पर जाकर जहां पर सबसे देश की पुछ तर स्थान हो जिस्तान के लिए देश के अंदर धर्म को बचाने के लिए धर्म निर्पेक्टा के लिए किसी के अंतिम संसकार की स्थान हो गुरुतेग बादर साहिब का उस्तान पर जाके हमला किया प्रिम्मा वान सीटियों के या कांग्रेसि की मान सकता शेत्रबाल साब गुराने की ऐसे स्कानों को गुराने के आई तक बदली में सब्सक्राइब आए जिए जिली गिएटी पॉट देड़ा है तो ठीपे जिसेट पिके और इस तीफे मजबूर होगे एक तीजिदा इसोना होज़नी है तो किसा दर भॉट जाओ ऑगा है तो ते लेक्षन होगे लेक्षन अपर से रहा है कर दो के शेका लिए किनों कि नहीं मनना दूसरी आलेविट पिजा पीडाद की अग़। जड़ी करप्शन होई आज ये केस्टा देपाया वह बहुत को निमक्षन है जिसे कीमाद निमक्षन है मैं जड़ा मरती होए मैं का मुझुदा पुर्दा केज़ा ही लगे कोई न तू मुझुदा पुर्दा कोई होए जड़ा मनाइः चाहिया ओर पाति नहीं सकता है एक गुरू करना पैसा है तो जीदिक पुर्दा अर्गीच जट बंदी मेरी जुमर यह जिए मैं उसके मैचात मेरी जुमर है वही है जड़ा भी बंदा पर चाहिया उँ बंदा बेलकुल है तो गुरू नार दरदा पैसा एक जानकर सारी जानकर रिया सानु पताई जो होना देखले वकर प्रिस तुसा कि नहीं जब दिया कहल तो अंतादित के गुर्दवराज साल्ब भुड़ाज शांगे हैं घुर्दवराज भुड़ाज विछॉनिया इस नहीं ऐसाब भुड़ाज विए भुड़ाज मेरी टिकेटाया रहें मेरे किसे जाना हैं तो निमकी की आजिकरी कि शीथ हुनाई है तफिर